हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल में। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं एकदम बेसिक लेवल से vocab की। जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी vocab सीख सकते हैं। और हमारी ये क्लास डेली होती है मंडे टू सैटरडे 5 पी एम पे, ओके। और इसमें हम नया करते क्या, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे क्लासेस vocab की यूट्यूब पे, उसमें Mnemonics का यूज़ तो करते हैं, लेकिन हम इसमें एक्स्ट्रा नया क्या करते हैं, इसमें हम नया करते हैं पिक्चर। पिक्चर का हेल्प से आपको बताने की कोशिश करते हैं उसका मीनिंग, और जिनके पिक्चर और Mnemonics नहीं बन पाते उनको एक स्टोरी के माध्यम से आपको याद करवाता हूँ, ताकि exam में आपका कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। और ये सिर्फ vocab की क्लास नहीं होती, इसमें कंप्लीट ग्रामर भी डिस्कस होता है। इसमें गोल्डन रूल्स डिस्कस करता हूँ english grammar के, जिसकी हेल्प से आप sentence इंप्रूवमेंट और एरर detection के क्वेश्चन भी सही कर सकते हो। उसके साथ साथ प्रैक्टिस भी करवा देता हूँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन vocab के। तो ये हमारी क्लासेस 25 से 30 मिनट की होती है, जिसमें आपको कंप्लीट पैकेज मिल जाता है। और मैं लास्ट में एक होमवर्क भी देता हूँ जिसका आंसर करने पड़ते हैं आपको, और आंसर आपको करना होता है पाँच बज के तीस मिनट शाम से लेके दस बजे रात तक। अगर आपने इसके बीच में कमेंट किया तो मैं आपका कमेंट इंक्लूड करूंगा, उसके बाद वाले कमेंट सॉरी मैं इंक्लूड नहीं कर पाता, ठीक है। तो कल का होम कल का होमवर्क था a penny for your thought, इस ईडियम का मतलब बताना था। तो इसका मतलब होता है व्हाट्स ऑन योर माइंड, ठीक है, और बोल सकते हैं, और a way of asking what someone is thinking. इसका सही आंसर दिया है प्रीति सिंह ने दिया है, मधुलिका पाटिल ने दिया है, और इनका स्कोर 4 आउट ऑफ 10 आया था। आप सुधार कर सकते हो, आप डेली क्लास करो, सुधार हो जाएगी। स्वाति जी ने भी दिया है इसका आंसर। तो चलिए आप लोग भी आंसर कीजिए और अपना स्कोर भी बताया कीजिए, ठीक है। तो होमवर्क को ऐसे लाइटली मत लीजिए और आंसर कीजिए, क्योंकि ये बार बार पूछा जा चुका है, मोस्ट रिपीटिव क्वेश्चन था ssc का। चलिए नेक्स्ट अपना क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है अपीयर। सबको पता होगा, बहुत इजी वर्ड है। अपीयर मतलब होता है प्रतीत होना, ठीक है। सीम, इमर्ज, इसके सिनोनिम्स है। अगर हम बात कर ले Antonyms की तो हो जाएगा डिसअपियर, गायब होना, वैनिश हो जाना, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो कि जब आप इस लालटेन को रगड़ोगे, ठीक है, लैंप है, तो इसमें से जीनी निकलेगा। ये अलादीन का लैंप है, इसको रगड़ोगे तो आपके सामने अपीयर क्या होगा, तो जिन होगा। तो जिन हमेशा अपीयर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अप्रेज। अप्रेज मतलब होता है आंकना। इसको बोल सकते हैं जज, एसेस, इवेल्युएट, ये सब इसको सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। तो आपको पता है कि अप्रेज से ही बना है अप्रेजल, जो कि हम एम्प्लॉय को करते हैं। एम्प्लॉय को, एम्प्लॉय को आंकते हैं कि वो कि बिहेवियर उसका कैसा है, वो पंक्चुअल है या नहीं, वर्क कैसा करता है, तो उसको एक तरह से आंकते हैं। मतलब आपका प्रशंसा होता है, आपकी प्रेज। आपकी प्रेज कब करेंगे, अप्रेज, आपकी प्रशंसा कब करेंगे, जब आपको हम जज करेंगे अच्छे से कि आप अच्छा काम कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, आपको इवेल्युएट करेंगे तो आपकी प्रशंसा करेंगे। आपकी प्रशंसा कब करेंगे, जब आपको इवेल्युएट करेंगे, आपको आंकेंगे, तो आप प्रेज, अप्रेज को बोल सकते हैं आपका प्रेज, आपकी प्रशंसा, ठीक है। एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा कंडेम्ड, डिस्कार्ड। कंडेम्ड का मतलब होता है निंदा करना है, ओके। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा एप्रीहेंड। एप्रीहेंड मतलब होता है गिरफ्तार। इसको बोल सकते हैं arrest, detain, put behind bars, ये सब इसके सिनोनिम्स। आप देख पा रहे होगे इस पिक्चर से कि इसको ऐसे हथकड़ी लगा दिया गया है, ठीक है, इसको गिरफ्तार कर लिया गया है इस बंदे को, इसने कुछ क्राइम किया होगा इसलिए इसको गिरफ्तार कर लिया। तो आपको रेड हैंड जब पकड़ते तो क्या करते, गिरफ्तारी करते, तो ऐसे कर सकते अप्रेहेंड मतलब आपको रेड हैंड, ठीक है। आप पढ़ोगे जब इसको तोड़ के अप्रेहेंड तो आपको आ जाएगा अपने आप समझ में, आपको रेड हैंड कैच किए, तो क्यों कैच किए मतलब क्या किए, अरेस्ट किए, ठीक है। अगर एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा इग्नोर, मतलब अनदेखा करना, मिस हो जाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा अप्राइज। अप्राइज मतलब होता है सूचित करना, ठीक है। इन्फॉर्म, नोटिफाई और इंटीमेट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अब इसके Mnemonics क्या बन सकते हैं, राइज मतलब है उठना, ठीक है, आपको राइज करना है। आप किसी को बोला कि आपको राइज करना है, क्यों, क्योंकि बाहर डेंजर सिचुएशन हो गई है तो आपको राइज करना है। आपको क्या कर रहा है, वो सूचित कर रहा है, बाहर की इंफॉर्मेशन आपको दे रहा है, आपको सूचित कर रहा है कि आपको अब राइज करना है। क्यों राइज करना है, क्योंकि बाहर कुछ अनहोनी हो चुकी है, ठीक है। तो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है, आपको इन्फॉर्म कर रहा है, नोटिफाई कर रहा है, तो ऐसे कर सकते हैं आप राइज, अप्रेज का बोल सकते हो, आप राइज करो क्योंकि बाहर कुछ अनहोनी हो गई है, ठीक है। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हो। एंटोनिम्स की बात कर ले तो डीसी मतलब धोखा देना, मिसलीड करना, मिसगाइड करना बोल सकते हैं। तो दो वर्ड है, एक है अप्रेज जो पहले पढ़ा और अप्राइज, दोनों में अंतर क्या है। तो अप्राइज मतलब क्या होता है कि आपको कोई भी चीज इन्फॉर्म करना, ठीक है, और अप्रेज होता है आपका इवेल्युएशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा आर्बिट्ररी। आर्बिट्ररी मतलब होता है मनमाना करना, ठीक है। इसको बोल सकते हैं रैंडम, कैप्रिसियस, इरेटिक, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे इस ये जेलर है, इस बंदे को कैद करके रखा और इस पे अत्याचार कर रहा है, ठीक है, और मनमाना कर रहा है अपना, ऐसा चीज कर रहा है जिस अपने मन की ही कर रहा है, जो कानून के विरुद्ध भी हो लेकिन अपने मन की कर रहा है, तो इसी को बोलते हैं आर्बिट्ररी, ठीक है, अपने मन का करना, ठीक। एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा रेशनल और रीजन। रेशनल मतलब होता है तर्क संगत, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो।
चलिए नेक्स्ट की बात कर ले। ये आसान वर्ड है, आर्बिट्ररी मतलब मनमाना करना। बिट्रे मतलब क्या होता है? धोखा, ठीक है। आर्बिट्ररी में आता है ना बिट्रे, अगर हम बिट्रे कर दें किसी से भी रैंडम व्यक्ति से, मतलब क्या करते हैं, मनमाना करते हैं। किसी को धोखा देना मतलब अपना मनमाना करते सभी तो धोखा होता है, तो बिट्रे ले सकते हैं, बिट्रे, आर्बिट्ररी से बिट्रे। अगर हम किसी को बिट्रे करते हैं तो अपने मनमान मन की करते हैं, मनमाना करते हैं, रैंडमली किसी को धोखा दे देते हैं, कुछ ऐसा रैंडम कर देते हैं जो उसे पसंद ना हो तो धोखा ही होता है। तो आर्बिट्रे, आपको बिट्रे कर रहे हैं मतलब अपने मन की कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन आ गया। जैसे कि अगर आप क्लास से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का भी सेशन होता है। तो आज का जो वर्ड है वो है एंटीपैथी। इस वर्ड को हमने कल भी डिस्कस किया था, हमने Synonyms Antonyms किया था, आज भी कर लेते हैं। एंटीपैथी मतलब होता है घृणा या चिढ़। और मैंने क्या बताया था आपको, एंटीपैथी को क्या कह सकते हो, एंटीपति, ठीक है। पत्नी को हमेशा पति पसंद नहीं आते हैं, उनसे हमेशा चिढ़ होती है, उनसे घृणा करते हैं, ठीक है। तो इसका जो मतलब होता है वो होता है strong dislike between two person, दो पर्सन के बीच में स्ट्रॉन्ग डिसलाइक। तो पति से हमेशा अनबन होते रहती है पत्नी की, ठीक है। ये देख सकते हैं, इसकी बातों से ये असहमत है, ठीक है। सिंपैथी का अपोजिट होता है एंटीपैथी, ठीक है। तो आपने कल की क्लास देखी होगी तो आपको एंटीपैथी समझ में आ गया होगा कि हम इसे एंटीपैथी क्यों कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एंटीक्वेरियन। एंटीक्वेरियन का मतलब होता है पुरातात्विक, ठीक है। ऐसा बंदा जो स्टडी करे एंटीक थिंग्स की, ठीक है। One who study antique things, जो कि पुरानी चीजों, एंटीक जो होती है पुरानी चीजें, उनकी स्टडी करे, उसमें ही हम एंटीक्वेरियन बोलते हैं, ठीक है। देख पा रहे होंगे इस बंदे को, ये पुरानी चीजें पढ़ रहा है, पुराना ओल्ड कोई मैन्यूस्क्रिप्ट है उसको डिपिक्ट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे इस ओल्ड पर्सन को देख सकते हैं, बुक के ढेर पे बैठा है, मतलब सारी ओल्ड चीजों को वो समझने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। एंटी मतलब अपोजिट होता है, ठीक है, ये चीजें आप याद रखना। तो एंटी चीज कर रहा है मतलब बहुत पुरानी चीज जो अभी की नहीं है, तो अपोजिट हूँ, जो अभी की नहीं है बहुत पुरानी है वो अपोजिट हूँ, तो एंटीक्वेरियन ऐसा आप याद कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एंटीथेसिस, मतलब प्रतिवाद, द एग्जैक्ट अपोजिट, ऐसा पर्सन जो आपके ठीक अपोजिट हो। एंटी मतलब अपोजिट होता है, ठीक है, एंटी अपोजिट हो जाएगा। एंटी से आप याद रखना अपोजिट, जहाँ पे भी एंटी लगी हो तो अपोजिट वाला सेंस देना, तो द एग्जैक्ट अपोजिट होगा एंटीथेसिस का मतलब, ठीक है।
नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एंटोनिम्स। आप लोगों ने अभी तक सिनोनिम्स Antonyms पढ़ा होगा तो Antonyms का मतलब आपको अच्छे से पता होगा। Antonyms मतलब होता है, हिंदी में इसको बोलते हैं विलोम शब्द। Words which are opposite in meaning, ऐसा वर्ड जो कि किसी वर्ड का अपोजिट मीनिंग हो। एग्जाम्पल देख सकते हैं, हॉरिजेंटल का अपोजिट क्या होता है, वर्टिकल। होस्ट है तो गेस्ट है, हॉट कोल्ड, ह्यूज टीनी, ठीक है, ह्यूमन एनिमल। तो ऐसे आपको पता है Antonyms बहुत इजी वर्ड है, तो आपको ये हमेशा याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट की बात कर ले। नेक्स्ट है अपार्थाइड। अपार्थाइड मतलब होता है रंग भेद करना, ठीक है। अगर आप किसी के हेड को देख रहे हो और उसको अलग अलग करो, अपार्ट मतलब होता है अलग करना। आप किसी को अलग अलग कैसे कर सकते हो, तो उसका हेड देख रहे हो, कोई गोरा है कोई काला है, तो रंग का भेद करके आप उसको अलग अलग क्या है, ठीक है। तो अपार्थाइड का मतलब कर सकते हो, अपार्ट करते हो क्या देख के, तो हेड देख के अपार्ट कर दो, हेड देख के। तो a policy that segregates people on the basis of race, ऐसी पॉलिसी जो लोगों को उनके रंग के आधार पे, ठीक है, अलग अलग सेपरेट करता है, उसे ही अपार्थाइड बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है, ठीक है, जो कि कल होमवर्क दिया था मैंने, a penny for your thought, ठीक है। आप सबने बहुत अच्छा आंसर किया था, आई होप आप सबको समझ आ गया होगा। तो इसका मतलब होता है कोई क्या सोच रहा है यह पूछने का तरीका, ठीक है। किसी को आप बोलते हो क्या कि मैं, आप क्या सोच रहे हो, आपके मैं सोच के लिए पैसा दूँगा, ठीक है, आप क्या सोच रहे हो अगर आपने अभी बता दिया तो मैं आपको पैसा दूँगा। तो सामने वाला क्या सोचता है कि मुझे पैसा मिला है, तो वो अपनी सारी आइडिया आपको बता देता है कि क्या सोच रहा है, ठीक है। A way of asking what someone is thinking, ठीक है, एक तरीका होता है पूछने का कि कौन क्या सोच रहा है, ठीक है। तो ऐसे आप याद रख सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ पिक्चर पेंट्स थाउजेंड वर्ड, ठीक है, मतलब क्या होता है, एक चित्र में एक हजार शब्द, ठीक। मतलब कहने का मतलब है कि जो पिक्चर होता है ना वो बहुत ज्यादा कुछ समझा देता है, हमें कन्वे कर देता है आइडिया का। अगर आप एक हजार वर्ड लिखते हो कुछ और एक पिक्चर लिखते हो तो वो उसके बराबर होता है, क्योंकि वो पिक्चर ही सारा कुछ कन्वे कर देता है, ठीक है। आप ऐसे इसको याद ऐसे कर सकते हो, ये देखो एक पिक्चर था जो हजार वर्ड्स को पेंट कर रहा था, ठीक है, थाउजेंड वर्ड्स को। तो मतलब होता है an image of a subject convey its meaning more effectively than a description does, ठीक है। तो आपको कहीं पे कुछ लिखा हो, बहुत सारे वर्ड्स लिखे हो, आपको समझ नहीं आ रहा होगा अगर, लेकिन वहाँ पे आपको उसका इमेज दे दिया जाए तो आप उसको बहुत अच्छे तरीके से समझ लेते हो। जैसे कि यहीं पे देख लो आप, यहाँ पे देख रहे हो कि इमेज हंड्रेड थाउजेंड वर्ड्स को क्या कर रहा है, यहाँ पे पेंटिंग लेके पेंट करा, तो आपको याद आ जाएगा कि अ पिक्चर पेंट्स थाउजेंड वर्ड, ठीक है। तो आपको ये पिक्चर देख के ज्यादा चीज डिपिक्ट हो रही है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ पीस ऑफ केक, ठीक है, मतलब होता है आसान खेल, अ वेरी इजी टास्क। तो आप ऐसे कर सकते हो, अगर आपको एक पीस ऑफ केक खाना है, केक था, ठीक है, उसका पीस दिया है, अगर आपके पास दांत नहीं भी है, आपका मन नहीं भी है, तो आप इसको आसानी से खा सकते हो। इस पर कोई जोर नहीं लगता खाने के लिए, मतलब कि बहुत आसान होता है केक खाना, बहुत आसान होता है। इसमें क्रीम्स होते हैं, आप मुंह में रखोगे ये घुल जाएगी, ठीक है, तो बहुत ही आसान होता है। तो बोल सकते हैं पीस ऑफ केक मतलब अ वेरी इजी टास्क। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा अ पीस ऑफ पाई, ठीक है, मतलब पैसे में हिस्सेदारी। देखते होंगे ना कि आप लोग मैथ में पाई चार्ट बनाते हो, वहां से पाई ले लो, ठीक है। और पाई में क्या कर रहे हैं कि आप बिजनेस का कोई शेयर कर रहे हो, तो इसमें जो भी पाई का टुकड़ा होगा वो आपको एक पैसा बताएगा। अगर आपने बिजनेस में कुछ इन्वेस्ट किया होगा, उसका अगर टुकड़ा निकालोगे तो आपको क्या होगा, पैसे में हिस्सेदारी ही मिलेगी। तो ऐसे आप कर सकते हो पीस ऑफ पाई, ठीक है। आपने पाई चार्ट बनाया मनी, ठीक है, तो उसमें से अगर कोई पीस निकल रहा है मतलब आप हिस्सेदारी ले रहे हो पैसों में, ठीक है। अ शेयर इन मनी और बिजनेस, किसी भी बिजनेस में या फिर पैसों में अपना अधिकार लेना ही कहलाता है अ पीस ऑफ पाई, ठीक है। देख पा रहे होंगे आप यहाँ से कि ऐसा पाई था, अलग-अलग सब अपने अपने हिस्से ले रहे हैं, कोई शेयर मार्केट में से ले रहा है अपने अपने हिस्से, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा अ रेनी डे, ठीक है, जिसका मतलब होता है मुश्किल घड़ी, टाइम ऑफ डिफिकल्टी, ठीक है। अगर आपको बाहर जाना है, बहुत इंपॉर्टेंट काम और बहुत ज़्यादा बारिश होने लगे, ठीक है, आपके पास अम्ब्रेला भी नहीं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क था, आप भीग के भी नहीं जा सकते हो, ऐसा है कुछ आपके साथ कि आप बीमार पड़ जाओगे, भीग के भी नहीं जा सकते हो, तो क्या होता है आपके लिए बहुत डिफिकल्ट टाइम हो जाता है कि मैं कैसे करके ऑफिस जाऊं या फिर कैसे करके अपने काम करूं, क्योंकि मुझे भीगना भी नहीं है, मेरे पास कुछ ऐसे अवेलेबिलिटी भी नहीं और रेनी बारिश भी हो रही है, तो डिफिकल्टी होती है आपको। तो ऐसे याद रखना और रेनी डे, ठीक है, टाइम ऑफ डिफिकल्टी। अगर आप बहुत गरीब घर से हो, तबके से हो और बरसात के मौसम में आपके छत चूर है, तो आपके लिए बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन होता है। तो ऐसे वो आप याद रखना कि आप बहुत गरीब हो, घास फूस का घर है आपका, आपका ऐसा हट बना हुआ है, ठीक है, जिस पे घास फूस लगी पड़ी है। तो जब बारिश होती है तो क्या होती है कि आप पानी अंदर चला जाता है, तो आपके लिए क्या होगा, ये डिफिकल्ट टाइम होगा। अगर बारिश होगी तो आपके लिए डिफिकल्ट टाइम होगा। तो आप ऐसे याद रखना, अपने आप को गरीब समझना इस वर्ड के लिए, ठीक है, और ऐसे समझना कि मेरा घर घास फूस का था, उसमें बारिश होने लगी तो मतलब मेरा टाइम अभी डिफिकल्टीज का है, क्योंकि हम कैसे गुजारा कर पाएंगे, मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग होगा, ठीक है। तो ऐसा आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आगे हमारा पेंडोरा बॉक्स। आप सभी को पता है कि हम पेंडोरा बॉक्स ओपन करते हैं उसमें से क्या निकलता है। अगर आप न्यू हो तो आप जान जाओगे, अगर आप ओल्ड हो तो आपको पहले से पता होगा। हम ऐसे चाबी लेके जाते हैं और पेंडोरा बॉक्स को ओपन करते हैं, इस पेंडोरा बॉक्स को। तो जब ये ओपन होता है तो इसमें से निकलता क्या है, तो इसमें होते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स, ठीक है। लेकिन हम एक बार में हंड्रेड गोल्डन रूल डिस्कस नहीं करते, तो हम एक एक रूल्स डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी तक हमने फोर्टीन रूल डिस्कस कर लिया, आज हम फिफ्टीन रूल डिस्कस करेंगे। और अभी रूल्स जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं पार्टिसिपल्स एंड इन्फिनिटिव्स के बेस्ड पे, और ये रूल्स काफ़ी आपको हेल्पफुल होता है एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट में। तो चलिए लर्न करते हैं कि आज का रूल क्या कह रहा है। कह रहा है कि had better, had rather, had as soon as, had soon E T C अगर लगा हो तो ये फॉलोड होता है बेयर इन्फिनिटिव से, ठीक है। इसके बाद जो भी आएगा वो बेयर इन्फिनिटिव होगा, कोई और इन्फिनिटिव नहीं लगा सकते आप, टू इन्फिनिटिव या कोई भी इन्फिनिटिव नहीं लगा सकते, आपको सिर्फ और सिर्फ बेयर इन्फिनिटिव लगाना है। और बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आए हैं exam में, तो आप इसको ध्यान से देख लो, ठीक है। तो ऐसे देख सकते हो, ऐसे ये इनकरेक्ट सेंटेंस है, he had better to go now, ठीक है, बेटर टू गो नाउ, आपको सुनने में अटपटा नहीं लगेगा। और आप ऐसे करते हो कि हमको सुनने में अटपटा लगेगा तो मैं चेंज कर लूंगा, तो आप यहाँ पे गलत हो जाओगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट सेंटेंस होगा he had better go now, ठीक है। टू नहीं लगेगा क्योंकि ये सब है हैड बेटर, हैड रेदर, ये सब बेयर इन्फिनिटिव लेते हैं। चलिए नेक्स्ट सेशन पे चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट सेशन होता है पी वाई क्यू का क्वेश्चन करते हैं vocab का। तो आज हम डिस्कस करेंगे फिफ्थ दिसंबर के शिफ्ट थ्री के क्वेश्चन, ठीक है। आपको दस सेकंड मिलते हैं क्वेश्चन के आंसर करने के लिए। तो चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, और आपको करना क्या है तो आपको इसका ईडीएम का प्रॉपर मीनिंग बताना है ग्रेव एरर का, ठीक है। चलिए चार ऑप्शन है, और रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स, ठीक है, minding one's P's and Q, picking holes in one's coat और हिमालयन ब्लंडर, ठीक है। तो इसके लिए, इस वर्ड के लिए, ग्रेव एरर के लिए जो प्रॉपर ईडियम होगा वो होगा हमारा कौन सा, हिमालयन ब्लंडर, मतलब बहुत बड़ी भूल कर देना, बहुत बड़ी भूल होता। और बाकी रेनिंग कैट्स एंड डॉग मतलब क्या होता है, मूसलाधार बारिश होना, ठीक है। और बाकी आगे मैंने इंक्लूड कर रखा है इडियम्स एंड फ्रेजेस के सेशन जो हमारे आएंगे नेक्स्ट, तो हम उसमें डिस्कस करेंगे, तो आप कुछ दिन सब्र कर लो, ठीक है। या फिर आप इसको देख सकते हो खुद और होमवर्क में भी बता सकते हो। नेक्स्ट की बात कर ले, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको एंटोनिम्स बताना है वेलोर का। चार ऑप्शन है, फॉरबियरेंस, इरुडिशन, कॉर्डाइस और आइडोसिंक्रेसी। चलिए फटाफट आंसर करिएगा, आई होप सब बहुत तेजी में आंसर करोगे और सही सही आंसर करोगे, ठीक है। तो मैं पहले बता देता हूँ कि वेलोर का मतलब क्या होता है। वेलोर मतलब होता है वीरता, ठीक है। तो अब आप लोगों को आंसर पता चल ही गया होगा इसका क्या होता है। इसको बोल सकते हैं ब्रेवरी, ठीक है, ब्रेवरी भी इसके सिनोनिम्स है। तो इसका जो सही एंटोनिम्स होगा वो होगा कावर्डाइस, मतलब क्या होता है, कायरता, टिमिडिटी लिख सकते हैं आपको इसको, टिमिडिटी, ये इसके सिनोनिम्स है। और बात कर ले फॉरबियरेंस की, फॉरबियरेंस मतलब होता है धैर्य, ठीक है, फॉरबियरेंस मतलब धैर्य। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हो जाएगा ग्रिट। और क्या हो सकता है, और कंपोजर, कंपोजर भी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। और बात कर ले इरुडिशन का, इरुडिशन मतलब पांडित्य, ठीक है, स्कॉलरशिप, विजडम, ये सब हो जाएंगे इसके। चलिए इसको मैं ऐसे करके लिख देता हूँ। इसके जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे विजडम, सिनोनिम्स हो जाएंगे विजडम, ठीक है। और बात कर ले आइडियोसिंक्रेसी, आइडियोसिंक्रेसी मतलब होता है किसी चीज की लत लग जाना, ठीक है, इसका मतलब हो जाएगा लत, तो मतलब हो जाएगा, इसका मतलब होता है लत, ठीक है, आप लिख सकते हो लत हो, कह सकते हो, ठीक है, और इसको बोल सकते हो बैड हैबिट, लत लगना मतलब बैड हैबिट बोल सकते हो इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी एक क्वेश्चन ज़्यादा हो गया, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं प्रीवियस पे। तो हमारा जो क्वेश्चन कह रहा है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हमें ईडियम का मतलब बताना है, very long time, very long time का ईडियम बताना है कि कौन सा अप्रोप्रिएट ईडियम होगा, ठीक है, वेरी लॉन्ग टाइम के लिए कौन सा ईडियम है। तो पहला है डोंकी ईयर्स, सेकेंड है डक इन थंडरस्टॉर्म, थर्ड है डाई इन हार्नेस, फोर है डेमोकल्स स्वॉर्ड, ठीक है। तो वेरी लॉन्ग टाइम के लिए जो सही ईडियम है आप लोग ने अभी तक आंसर कर ही दिया होगा, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डंकीज ईयर। डंकीज ईयर को ही बोलते हैं वेरी लॉन्ग टाइम। बाकी जो duck in thunderstorm, die in harness, Damocles sword, ये सब आगे मैं डिस्कस करूंगा, आगे के सेशंस में मैं इन सबको डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो आप लोग इसके लिए निश्चिंत रहें। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड्स के लिए, दस सेकेंड मिलेंगे। तो a very expensive and elaborately built tomb, ठीक है, चार ऑप्शन है, मॉजोलियम, सिमेट्री, मॉस्क्यू, मास्टरपीस। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया है और आई होप कि आप लोगों ने सही आंसर किया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मॉजोलियम। मॉजोलियम मतलब होता क्या है, तो मॉजोलियम मतलब होता है समाधि, ठीक है, समाधि। सिमेट्री मतलब होता है कब्रिस्तान, ठीक है। मॉस्क्यू मस्जिद पता है आपको। मास्टरपीस मतलब अति उत्तम रचना, जो सबसे उत्तम हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इस वर्ड के लिए, ट्राइनी, ट्राइनी के लिए चार ऑप्शन है, ऑटोक्रेसी, कॉम्पेशन, सोशल, डिस्कॉर्डेंस। चलिए फटाफट आंसर करिएगा।
तो टाइम अप हो गया, आप लोगों ने इसका सिनोनिम्स बता ही दिया होगा। तो ट्राइनी का जो सिनोनिम्स होता है वो होगा ऑटोक्रेसी, ठीक है। ट्राइनी के जो सिनोनिम्स होगा वो होगा ऑटोक्रेसी। मतलब क्या होता है ऑटोक्रेसी? मतलब जो निरंकुशता है, मतलब बोल सकते हो अत्याचार, ठीक है, अत्याचार भी बोल सकते हो आप इसको। कंपेशन मतलब होता है, कंपैशन मतलब होता है करुणा, कंपैशन मतलब करुणा, आप बोल सकते हो पीटी, ठीक है, करुणा, दया, पीटी, ग्रेस, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। और ट्रैनी का एक सिनोनिम्स मुझे याद आ रहा है, वो होगा एब्सोल्यूशन, एब्सोल्यूशन, ठीक है, एब्सोल्यूशन बोल सकते हैं, एब्सोल्यूशन बोल सकते हैं इसको, ठीक है। सोशल मतलब सामाजिक, आपको पता है। डिस्कॉर्डेंस मतलब होता है मतभेद, क्या होता है? मतभेद, डिस्कॉर्डेंस मतलब होता है मतभेद। तो आप इसको क्या बोल सकते हो, इसके सिनोनिम्स की बात करें तो डाइवर्सिटी बोल सकते हो, ठीक है, बोल सकते हो ना, डाइवर्सिटी बोल सकते हो। और क्या बोल सकते हो, डिफरेंस भी बोल सकते हो, और डाइवर्सिटी बोल सकते हो तो डिफरेंस भी हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स, ठीक है। तो ये इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है एंटोनिम्स गिल्ट का। चार ऑप्शन है, रेमिनेंट, इनोसेंट, नॉनचैलेंट, ओमनीपोटेंट। बहुत ही इजी है, आज का सबसे इजी क्वेश्चन है। मुझे लगता है कि आपके लोग के लिए दो सेकंड काफी था, ठीक है, दस सेकंड काफी टाइम था। तो गिल्टी मतलब क्या होता है, दोषी। तो इसके बात कर ले हम इसके एंटोनिम्स की, तो वो हो जाएगा इनोसेंट मतलब मासूम। रेमनेंट मतलब होता है अवशेष, इसको बोल सकते हैं रेलिक्स, अवशेष होता है तो इसको बोल सकते हैं ना रेलिक्स। और क्या बोल सकते हैं, रेलिक्स बोल सकते हैं, तो रेसिड्यू भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। नॉन चैलेंट मतलब होता है बेपरवाह, जिसको कोई परवाह ही ना हो, मतलब बोल सकते हो आप इसको केयरलेस बोल सकते हो, रिगार्डलेस बोल सकते हो, रिगार्डलेस जिसको कोई परवाह ही नहीं, बेपरवाह घूमता रहता है। और एक वर्ड याद आ रहा है मुझे, रेमिस, ये भी होता है, ठीक है। ओमनीपोटेंट आपको पता है, सर्वशक्तिमान, जो गॉड होते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। A place where coins and medals are made, बहुत ही इजी है। Office, mint, mine, barn. SSC ने बहुत बार पूछा ये क्वेश्चन, बहुत ही बार, हर बच्चे को ये याद होगा। तो चलिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मिंट, ठीक है। तो जहाँ पे कॉइन्स और मेडल, जो मेडल बनते हैं वो जगह कहलाती है मिंट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट होमवर्क आपको बताना है इसका शोइंग और फीलिंग नो इंटरेस्ट, इंथुजियाज्म और कंसर्न के बारे में वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है आपको। इसके ओ डब्ल्यू एस आपको कमेंट में बताने हैं, इसका ओ डब्ल्यू एस क्या होगा। और इस आपके हेल्प के लिए मैंने एक पिक्चर भी लगा दिया है, ठीक है, तो आपके लिए आसानी हो जाएगी।
तो आज के लिए बस इतना ही, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें जिन्हें vocab ekdum basic लेवल से पढ़ना और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन vocab के प्रैक्टिस करने हैं, ग्रामर्स के रूल डिस्कस करने हैं। कंप्लीट क्लास 25 मिनट में हो जाती है, कंप्लीट 25 से 30 मिनट में। आप देख पा रहे होंगे कि अगर अभी तक आपने टाइम नोटिस किया होगा तो हमारा 25 मिनट कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया करने की कोशिश करूंगा, नए वर्ड्स लाऊंगा vocab के, इडियम के और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।